आज मैं फिल ने आई हूँ आप लोगों के लिए एक रिव्यू वीडियो ये रिव्यू वीडियो कुछ प्लान नहीं था लेकिन जब मैंने उस प्रड़क्ट को यूज किया तो मैंने सोचा कि क्योंना मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं कि मुझे पर पर्सनली कितने अच् एस्टरबेरी परड़क्ट की एस्टरबेरी इस जटोटली आयूवेडिक ब्रैंड जो सरिक सीकिन के बारग्ट ही बनाते हैं तो मैं आप लोगों के साथ flow सब्सिकिर करने वाली हूं कुछ सकिन के बाड़क्ट फॉम् धम ईस्टरबेरी आप यह नो दोलन conquest नाम के बार्ध लेकिन अगर स्किन केर की बात करें और हम आयुवधिक की बात करें तो बायोटिक की जैसे ही एस्टरबेरी प्रड़क्त भी है जो बहुत ही जादा अफोर्ड़ भी है और येट केमिकल फ्री प्रड़क्त है चली स्टार्ट करते ही वीडियो और मैं आपको बटाती हूँ जो मैंने पहला प्रक्त मंगाया है वो है ये इस्टरबेरी ग्रीन एपल रिफ्रेश फेशल टोनर कोई भी स्किन केर रूटीन अपनाने से पहले अगर आप टोनर से अपना फेश साफ कर लेते हैं तो कोई भी ड विटमेंस एंड अलोवेरा एक्स्टरक्ट है तो ये बहुत ही अच्छा टोनर है मुझे बस एक बात इसकी मतलब जो मुझे एक चीज इसकी प्रसंद नहीं आई वह आई इसकी फेगरेंस बट बिकाज ये ग्रीन एपल तो इसकी फेगरेंस भी ग्रीन ये तरह है और मुझ इसमें कोई भी ऐलकोहल नहीं है, कोई भी इसमें कैमिकल नहीं है, इसमें लिखा है कि यह pH बैलेंस है और अलकोहल फ्री है, तो यह बहुत अच्छी बात है इस टोनर की, तो फर्स्ट अफॉल जब भी आप स्किन केर रूटीन अपनाएं तो पहले आपको तोनर से अपने फे पहले रच लगेगा और क्लिन लगेगा, गटा पहले कि ए अपनी फेस के लिए बहुत ज़ादा इस्तिमाल करती हूँ और I am sure बहुत सारे लोग इस्तिमाल करते हैं, इस त हिस अच्छी अच्छी ऑखय त हेलोवेड जयल, इस सिज़ इस एस्टिपेरिय अलूवेड अर इसमें लिक्षा है कि यह आपकी फेस को गलो करता है और आपकी प्लिश को रर्श करता है अलवेरा जेल की सारी फायदे है मैं आपको यमे बता दी है लेकिन तो यह सब जहते हूँ कि इस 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 वाइट कलर अलॉवेरा जैल इसकी बॉडल सिर्फ ग्रीन है लेकिन वाईट कलर के अलवेरा जैल है जो अगर आप अलवेरा की लेंगे और उसमें से आप अपना जैल निकालेंगे तो भी वो वाईट कलर का होगा तो यह बहुत अच्छी बात है इसमें और यह मैंने बहुत इस्तमाल किया है यह पिछले एक महिने से मैं अलोवेले जल को इस्तमाल कर रही हूँ और कोई भी परक्ट जो मैंने पहले अलोवेले जल जिस कमपनी के इस्तमाल किया है उन्में सबसे बेस्ट जो है परक्ट वो य अगर आप फॉंड आफ है अपनी स्कीन और बालों के लिए यूज करने के लिए तो आइ थिंक दिस परड़क्ट इस मस्ट इन यूर स्किन केर रूटी जिलिए अप तीसर परड़क्ट जो मैं आपको दिखाने वाली हूँ जिसके बिना कोई भी स्किन केर अधूरा है वो यह है वो है यह एस्टर बैदी नीम और एलो फेस वाश फेस वाश जनरली आप रोज इस्तमाल करते हैं और मेरा कहना तो यह है कि अगर आप अपना फेस को वाश करते हैं रेगुलर तो कभी भी सोप से मत वाश कीजिए हमेशा किसी फेस वाश से वाश कीजिए तो यह मैंने फेस वाश बहुत टाइम से मैं से यूज कर रही हूँ और यह बिलीव भी बहुत अच्छा फेस वाश है इसमें लेमन है बेजल एक्स्टरक्ट है इसमें और यह आप फेर पिंपल के स्कार्स है तो इस फेस वाश इस वाश इस वेरी गूड परडक्ट क्योंकि मैंने बहुत लोगों को रेक्रमेंड भी किया है यह परडक्ट और उन्होंने यूज किया है जिनके पिंपल्स हैं तो उनको काफी फाइदा हुआ है तो यह फेस शुर्छ शुष्ट शुर्ण सजाओ है एकली लागत शुर। यसे बहुत अदो बहुत सार्में कि अथ्यादा शुट कि स बस्कुरत कमाग्र बहुत सबैसल है बेदे हाओ फीयतन होगा एक शुट दे शुर्मेम यूदर शुट वाशल परमत बहुत समर्ट नले तो तो आपको बैच चलेगा कि मैं आपको exactly क्या पताना चाह रहे हूँ क्योंकि skin बिल्कुल भी dry नहीं होगी, soft होगी और एक्टम clean हो जाएगी तीनों product अपने skin के routine में आप अपना लें और इन्हें रोज इस्तमाल भी करेंगे तो आपको उसके अलावा किसी face pack या किसी और चीज़ के जोट नहीं पड़ेगी यह कि aloe vera extract किसी भी product में होना और aloe vera itself आपकी skin को बहुत जादा glowy बना देता है तो रोज आप अगर इन product को use करेंगे with toner, aloe vera gel उसको लगा के आप छोड़ देंगे और इसके बाद face wash कर लेंगे तो आपकी skin बहुत जादा healthy रहने वाली है That's it for today's video I hope आपको यह video informative लगा होगा और प्लीज आप अगर यह product इस्तमाल करें तो मुझे comment पर जोब बताएए कि that how you like it आपको पसंद आये या नहीं आये product या फिर नहीं आये तो भी आप मुझे बता सकते हैं और आ गए है तो भी मुझे बता सकते हैं If you want कि आप इस product को यूज़ करना चाहते हैं और आपको पता नहीं है कि आप कहां से खरीदें तो मैं इनका link जो है वो description box में दे दूँगी आप description box चेक आउट कर सकते हैं और वहां से directly इनको खरीज सकते हैं तो चलिए अभी इस वीडियो को वाइडन अप करते हैं टड़ा फो नाव and take care